सोम बार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ पीन चीज़ लेकर जाओ मूं के दाने चावल बिल पत्ट चावल जो एकतिस लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो चोखट पर कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया जाए मूं के जो दाने लेकर गए हो एकतिस वो नंदी के पास में जो नंदी का पाउं उचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो एकतिस बेल पत्र लेकर गए हो वो एकतिस बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुन्दरी ज शिव जी के तेरा बच्चे हैं तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजमान होती है जहां से पानी नीचे गिरता है जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगाकर उस पर समर्पित करते जहां उसकी टंडी जहां से पानी बैता है उस और होना चाहिए आप निवेदन करकर देखो एक सुंबर की अश्टमी पर करकर देखना दूसरी सुंबर की अश्टमी आएगी अपने आप आपका काम हो गया होगा पावा से निवेदन को करो